Welcome back to my YouTube channel one more time. तो आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि कैसे आप अपना Spotify artist channel account claim कर सकते हो और साथ के साथ उसे वेरीफाई भी करवा सकते हो। ये आप खुद कर सकते हो, किसी डिस्ट्रीब्यूटर की आपको हेल्प लेने की ज़रूरत नहीं है। बिना किसी देरी के करते हैं वीडियो को शुरू।
सारी मेरी कामयाबी ये मेरी कामयाबी।
मैंने जितने भी अपने लेटेस्ट सॉन्ग्स है वो Amuse एप्लीकेशन के थ्रू रिलीज़ कराया। आप जैसा देख सकते हो मैंने लेटेस्ट अपनी एक कलाकार एल्बम 2022 में Amuse एप्लीकेशन के थ्रू ही रिलीज़ कराई है। आप भी फ्री ऑफ कॉस्ट अपने सॉन्ग वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो, spotify नहीं, डिफरेंट डिफरेंट म्यूजिक प्लेटफॉर्म पे। ऊपर लिंक दे देता हूँ वीडियो का, आप जाकर चेकआउट कर सकते हो कि कैसे आप अपने सॉन्ग्स फ्री में वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो। बट हम आज जो अपना सीखने वाले हैं spotify को कैसे क्लेम करना है। अगर आप एक आर्टिस्ट हो, आपको सिर्फ एक सॉन्ग मिनिमम एक सॉन्ग रिलीज़ करवाना है spotify पे, किसी भी डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू आप रिलीज़ करा सकते हो। मैं ये नहीं कह रहा कि Amuse के थ्रू ही आपको करवाना है, आप किसी भी डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू रिलीज़ करवा के अपना जो Spotify artist चैनल है वो क्लेम कर सकते हो। रिसेंटली मैंने एक न्यू अपना अकाउंट बनाया था जिस पर एक अपना बहुत पुराना सॉन्ग रिलीज़ करवाया था। आप जैसा देख सकते हो CampusEmo म्यूज़िक के नाम से। इस पर सिर्फ एक ही सॉन्ग है। जस्ट मैंने आपको सिखाने के लिए ये, ये वीडियो को बनाने के लिए मैंने ये अकाउंट क्रिएट करा था। इसी को आज हम क्लेम करेंगे कि कैसे हम आ, एक Spotify न्यू अकाउंट भी क्लेम कर सकते हैं। अगर आपने किसी भी डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू अपना सॉन्ग रिलीज़ कराया हुआ है, Spotify पे प्रेजेंट है, तो आप उसे कैसे क्लेम कर सकते हो और उसमें आपको क्या बेनिफिट होगा मैं आपको बता देता हूँ। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो, आप अपने लाइव स्ट्रीमिंग कितने लोग आपके गाने को अभी सुन रहे हैं वो भी देख सकते हो। डेमोग्राफिक कहाँ कहाँ से आपको लोग सुनते हैं, कौन सी सिटी से सुनते हैं, कौन सी स्टेट से सुनते हैं, कितने आपके गाने में स्ट्रीम हो चुके हैं। साथ के साथ आप अपनी जो बायोग्राफी है उसे भी एडिट कर सकते हो, उसमें जितना भी अपने बारे में कुछ लिखना चाहते हो वो लिख सकते हो, जो कि बाद में गूगल पे भी अवेलेबल हो जाएगा थोड़े कुछ टाइम के बाद। और साथ में आप अपने सोशल मीडिया हैंडल्स भी इस पर डाल सकते हो, अगर आपको कोई फॉलो करना चाहे यहाँ के इसके थ्रू आपको फॉलो भी कर सकता है। और हाँ, आप अपनी प्रोफाइल पिक्चर भी Spotify की इससे चेंज कर सकते हो। इसके लिए एक स्पेशल एप्लीकेशन भी आती है। आप चाहो तो लैपटॉप के थ्रू भी आप अपनी Spotify artist चैनल क्लेम कर सकते हो और साथ के साथ अपने मोबाइल से भी इसे क्लेम कर सकते हो। बट हम आज सीखेंगे कि कैसे आप अपने लैपटॉप या पीसी के थ्रू, कंप्यूटर के थ्रू कैसे अपना Spotify account क्लेम कर सकते हैं। चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर और आपको सिखाता हूँ कि बिल्कुल ईजी Steps में आप कैसे आप अपना Spotify account क्लेम कर सकते हो। तो चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर।
सर्च करना है Spotify artist. ओके, तो सबसे पहले आपको लिंक मिलेगा artist dot Spotify dot com. All right, तो ये Spotify artist ये डिफरेंट प्लेटफॉर्म है एक Spotify से अलग, जो कि स्पेशली आर्टिस्ट के लिए बनाया गया है। गेट एक्सेस पे आपको क्लिक करना है अगर आप अपना एक आर्टिस्ट चैनल क्लेम करना चाहते हो। तो यहाँ पर आ गया आर्टिस्ट और मैनेजर। अगर आपका एक लेबल है तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है, बट हम हम करेंगे आर्टिस्ट का एक अकाउंट क्लेम, जो कि मेरा अपना एक अकाउंट है जो कि मैंने स्पेशली इस वीडियो के लिए बनाया था। तो आपसे ये लॉगिन अकाउंट डिटेल्स मांगेगा। मैं अपना Spotify अकाउंट लॉगिन करूंगा, ना कि आपको Amuse का लॉगिन करना है, ठीक है। अपनी ईमेल आईडी जो आपने Spotify अकाउंट बनाने में डाली थी वो डालनी है यहाँ पर।
ऑल राइट, तो हमारा ये लॉगिन हो चुका है। अब आपने अपनी जो प्रोफाइल है उसे क्लेम करने के लिए आपको यहाँ पर कंटिन्यू क्लिक करना है। ये बता रहा है कि आपका जो अकाउंट है स्पॉटिफाई का वो इस नेम से है, CampusEmo नेम से, आपकी ईमेल आईडी ये है, तो आपको नेक्स्ट करना है यहाँ पर क्लिक। ऑल राइट, तो आपसे ये आपके प्रोफाइल का नेम पूछेगा जिस नेम से आपने अपना सॉन्ग रिलीज़ किया था। फॉर एग्जांपल मैंने अपना जो आपको दिखाया CampusEmo म्यूज़िक से मैंने अवारा सॉन्ग रिलीज़ किया जो कि बहुत पुराना सॉन्ग है मेरा, तो उसको आप स्पॉटिफाई पे ओपन कर लीजिए। जैसा मैं आप देख सकते हो ये मैंने अपना अकाउंट लॉगिन किया है। या तो आप अपना लिंक यहाँ से कॉपी करके डाल सकते हो, यहाँ पर यहाँ पर आके सर्च भी कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर लिंक पेस्ट कर देता हूँ सो that easily हमारे रिकॉग्नाइज़ कर लें। ठीक है, हमारा जो अकाउंट है वो इन्होंने बता दिया कि आपने सॉन्ग जो रिलीज़ किया वो अम्यूज़ के थ्रू रिलीज़ किया है। आप चाहो तो अम्यूज़ के थ्रू भी अपना ये जो स्पॉटिफाई आर्टिस्ट अकाउंट है वो क्लेम कर सकते हो। बट मैं आपको नॉर्मली बेसिक सी चीज़ बता रहा हूँ, अगर आप अगर आप किसी और डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू भी सॉन्ग रिलीज़ कराते हो तो आपको कैसे अपना जो अकाउंट है वो क्लेम करना, आपको स्किप इंस्टेंट एक्सेस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपनी बिजनेस ईमेल डालनी है जिसके मतलब जिस पर आपके जो भी कम्युनिकेशन हो आर्टिस्ट रिलेटेड वो उस पर आए। तो मैं सेम ईमेल आईडी डाल रहा हूँ जिसके थ्रू मैंने अपना अम्यूज़ अकाउंट बनाया था। आपको सिक्स डिजिट का एक ओटीपी आएगा आपके ईमेल पर, वो आपको यहाँ पर पेस्ट करना है, वहाँ से आप कॉपी करके पेस्ट कर सकते हो। जैसा कि आप देख सकते हो ये है सिक्स डिजिट का हमारा ओटीपी, आपको ये पेस्ट करना है वहाँ पर। ऑल राइट, इन्होंने एक्सेस दे दिया हमारे को। अब आपको अपनी कंट्री सेलेक्ट करनी है, आपकी ईमेल आईडी, आपका जो ओरिजिनल नेम है, आपका आर्टिस्ट नेम नहीं डालना है यहाँ पर, आपको ओरिजिनल नेम डालना है। मैंने अपना ओरिजिनल नेम डाल दिया, ईमेल आईडी डली हुई है। हमारा रोल जो आपका जो रोल है, मतलब आप एजेंट थोड़ी हो किसी आर्टिस्ट के, आप खुद आर्टिस्ट हो या कंपोजर हो, लेबल है, मैनेजर है, म्यूजिशियन है, प्रोड्यूसर है। आप अगर म्यूज़िक प्रोड्यूसर भी हो, आप अपनी बीट्स अपलोड करना चाहते हो मतलब डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे स्पॉटिफाई के थ्रू, तो आप यहाँ पर प्रोड्यूसर भी सेलेक्ट कर सकते हो, म्यूजिशियन भी सेलेक्ट कर सकते हो। बट हम आर्टिस्ट हैं, सिंगर हैं, तो हम आर्टिस्ट यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। कंपनी, अगर आपकी कोई कंपनी है तो आप डाल सकते हो, वैसे ये ऑप्शनल है, हम इसे इग्नोर कर देंगे। I am not robot कर, पे क्लिक करके आपको नेक्स्ट कर देना है। तो अब इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट स्टेप है, आपके जितने भी सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, लाइक मैं आपको आगे दिखा देता हूँ, नेक्स्ट करते हैं वो आपको बताएंगे। ऑल राइट, आपको अपना इंस्टाग्राम, ट्विटर हैंडल इनके साथ लिंक करना है, या तो आप अपनी वेबसाइट भी यहाँ पर डाल सकते हो। सबसे पहले हम इंस्टाग्राम को लिंक करते हैं। मेक श्योर कि आपका जो इंस्टाग्राम है ऑलरेडी आपके जो ब्राउज़र पे है उस पर लॉगिन हो। ऑल राइट, हमारा इंस्टाग्राम यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है। अब ट्विटर हैंडल भी आपको कनेक्ट करना है। मेक श्योर कि आपका ट्विटर हैंडल भी यहाँ पर आपका ब्राउज़र पर लॉगिन हो। मैं पहले लॉगिन कर लेता हूँ यहाँ पर।
ऑल राइट, हमने ट्विटर भी लॉगिन कर लिया। अब यहाँ पर आकर हम इसे क्लिक करेंगे, ट्विटर पर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली ये हमारे से ऑथराइजेशन मांगेगा। जैसे ये देख रहे हो आप, ऑथराइज ऐप, आपको क्लिक कर देना है यहाँ पर। ओके, हमारा ये भी कनेक्ट हो गया। आप चाहो तो अपनी वेबसाइट भी यहाँ पर इनपुट कर सकते हो, बट वो mandatory field I don't think ही है, मैं चेक कर लेता हूँ। और ऑप्शन है तो ये मैंडेटरी फील्ड नहीं है, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। Spotify for artist is a business tool for music industry professional, I hereby accept. आप चाहो तो यहाँ पर जो भी इनकी टर्म्स एंड कंडीशन है वो पढ़ सकते हो और उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। All right, we have got your request, our support team will review it and send your send you an email within three days. तो तीन दिन के अंदर अगर इन्हें लगता है कि आपने जो भी इंफॉर्मेशन uh, इनको दी है वो जेन्युइन है, ऑथेंटिकेट करेंगे कि ये आपकी जो इंफॉर्मेशन है, सोशल मीडिया जो हैंडल्स आपने डाले हैं वो ओरिजिनल है, आपकी ईमेल जो है वो ओरिजिनल है, आप रियल आर्टिस्ट का जो अकाउंट है वो क्लेम करना चाहते हो, तो उसके बाद आपको ये एक्सेस दे देंगे। तीन दिन के बाद आपको ईमेल के थ्रू इनकी इन्फॉर्मेशन आएगी। चलिए हम तीन दिन वेट करते हैं, उसके बाद मैं आपको ये वीडियो आगे कंटिन्यू करके दिखाऊंगा। ऑल राइट, तो मुझे सेम डे spotify की ईमेल आ गई, you are in, congrats, you just got an access to Spotify for artist. हमारा मतलब जो एक्सेस था वो अप्रूव हो गया। चलिए जल्दी से लॉगिन करते हैं और दिखाते हैं कि सबसे पहले आपको क्या देखने को मिलता है। ऑल राइट, तो हमारा लॉगिन हो चुका है Spotify for artist में, आप जैसा देख सकते हो। चलिए let's go करके हम चेकआउट करते हैं आपके फीचर्स। म्यूज़िक में जाके देखते हैं रिलीजेस, हमारे लेटेस्ट सॉन्ग अभी रिलीज़ हुआ है, किसी ने अभी इसे स्ट्रीम भी नहीं किया है, जैसा आप देख सकते हैं 2022। वैसे मेरा ये सॉन्ग अराउंड 2010 का है, आज से 12 साल पुराना, बट मैंने रिसेंटली इसे spotify पे डाला। spotify नहीं मतलब वर्ल्ड वाइड हर म्यूज़िक प्लेटफॉर्म पे डाला, आप अपकमिंग देख सकते हो। और चलिए प्रोफाइल में जाके कुछ एडिट करके आपको दिखाते हैं। तो अब हम आगे है प्रोफाइल में, यहाँ पर आप अपनी पिक्चर यहाँ पर जाकर ऐड कर सकते हो। हेडर में कोई एक लंबी मतलब जैसे फेसबुक की कवर पिक्चर होती है वो यहाँ पर अपलोड कर सकते हो। यहाँ पर अपनी प्रोफाइल पिक्चर भी अपडेट कर सकते हो। राइट now जो हमारे सॉन्ग की है वही इन्होंने डिफ़ॉल्ट सेट कर दिया है, बट हम इसमें कुछ एक न्यू पिक्चर अपलोड करके आपको दिखाते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हो मैंने एक वैसे ही एक पिक्चर अपलोड करी है, इसे यहाँ से आप एडजस्ट भी कर सकते हो। डन कर देंगे, अपडेट सेव कर देंगे। ओके, तो हमारी ये पिक्चर अपडेट हो गई है, जैसा आप देख सकते हो यहाँ पर अपलोड हो गई है। अगर आप अपनी बायो लिखना चाहते हो, अबाउट में जाके अपनी बायो भी लिख सकते हो। तो बायो लिखने के लिए यहाँ पर आप कुछ भी टाइप कर सकते हो। अभी के लिए मैं बेसिक सी इंफॉर्मेशन डाल लेता हूँ। CampusEmo independent artist from India, यहाँ से आप सेव कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर आप अपनी कोई भी इमेज अपलोड कर सकते हो, लाइक सॉन्ग की कोई एल्बम आर्ट वो यहाँ पर अपलोड कर सकते हो। और अपनी जो सोशल मीडिया की लिंक्स है, जैसे इंस्टाग्राम का लिंक हो गया, ट्विटर का हो गया, फेसबुक हो गया, आपकी विकीपीडिया अगर प्रोफाइल बनी हुई है, कोई भी आपकी प्रोफाइल है वो यहाँ पर आप पेस्ट कर सकते हो, जो कि आप आपके जो लिसनर्स होंगे वो आके फॉलो कर सकते हैं। अभी के लिए मैं कुछ यहाँ पर अपलोड नहीं कर रहा हूँ, जस्ट आपको बताने के लिए कर रहा था। ओवरव्यू में जाकर आप अपना प्रोफाइल देख सकते हो कि आपने कितने सॉन्ग रिलीज़ किया, लेटेस्ट रिलीज़ कौन है। फ़ैन सपोर्ट के लिए आप यहाँ से डायरेक्टली मतलब उनसे अगर कुछ अमाउंट लेना चाहते हो, मतलब कि कोई आपको डोनेट करे, वो यहाँ पर आप डाल सकते हो। आर्टिस्ट पिक में होता है कि आप अपना कोई कॉन्सर्ट करना चाहते हो प्रमोट, या फिर आप अपना कोई लेटेस्ट सॉन्ग यहाँ पर प्रमोट करना चाहते हो, वो आपकी प्रोफाइल पे सबसे फ्रंट में डिस्प्ले होगा। आप चाहो तो इसकी एक एप्लीकेशन भी आती है Spotify for artist, वो डाउनलोड कर सकते हो। एप्पल ऐप स्टोर पे भी मिल जाएगा आपको, प्ले स्टोर एंड्रॉयड पे भी मिल जाएगा। उससे आप इजीली अपनी जो स्पॉटिफाई की प्रोफाइल है वो ऑपरेट कर सकते हो। तो ये थी, आप धीरे धीरे एक्सप्लोर कर सकते हो। इसके बाद अगर आप जब सारी इसमें डिटेल फिल कर दोगे, ये आपका जो स्पॉटिफाई आर्टिस्ट अकाउंट है वो वेरीफाई कर देंगे, जो कि वेरीफाई टिक आपको स्पॉटिफाई के एप्लीकेशन पे देखने को मिलता है।
आई होप आपको ये वीडियो यूजफुल लगी होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर आप अपना स्पॉटिफाई आर्टिस्ट चैनल इस वीडियो को देखने के बाद क्लेम कर पाए हो तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताना, आपके लिए लाता रहूँगा ऐसी ही और इन्फॉर्मेशनल वीडियोस। तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep watching CampusEmo, peace out.